नमस्कार दोस्वों आपशवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आपशवी उम्मीद करते हैं कि मातारानी के शिर्वाश्य आपशवी बहुत यच्छ होंगे दोस्वों हम आप शिवी को बता दें कि अब आपका श्वर्ग का दरवाजा खुल चुका है जिया दोस्वों आने वाले 72 घंटों का श्यमे आप शिवी के जिन्दगी के दोस्वों अनमोल समय रहने वाले हैं जिन्में आप शिवी के जिवन पूरी तरह बदल जाएंगे जिया दोस्वों या श्यमे आप शिवी के गरहों की इस्तिती कुछ ऐसी बनने वाली है गरहों का गोचर कुछ इस्पकार होने वाले हैं जिनसे दोस्वों आप शिवी का पूरा भौश बदल जाएगा दोस्वों हम आप शिर्वाद व्यक्ति को बता दी कि जब गरहों की इस्तिती अच्छी होती है तो दोस्वों व्यक्ति को अच्छे परिडाम प्राप्त होते हैं लेकिन दोस्तों जब ग्रहों की इस्तती के शाथ साथ इशुवर का भी शिरवाद व्यक्ति के जब शाथ रहते हैं तो दोस्तों उस व्यक्ति का जीवन बिल्कुल ही सोने पे सुहागा वाला हुज आता है पर दोस्तों यह शमय आने वाले 22 घंटों का शमय आपके लिए हीरे से भी किमती शमय रहने वाले हैं कुछ यसी बड़े गरहों की इतती बनने वाली है कुछ यसे बड़े गरहों के योग बनने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों आप शिवी को यह शमय अच्चंबिक लाब मिले वाले हैं जो कभी आपने शपने में भी नहीं सोचे थे दोस्त दोस्तों इस परकार की यश में लाब आपशिभी को देखने को मिलेंगे। जिवनकाल में दोस्वं आपको बहुती बड़ी बड़ी खुशकबरी मिलेंगी उस जहे दर्शे जहां पर आपने कभी कलपना भी नहीं की होंगі इसलिए Jрах में आ कभी कलपना भी नहीं की थे दोस्वं vorstellen जिनसे आप शिविक के जिवनकाल में आपके बहुत शारी कष्ट बहुत शारी शमिश्याई भी खत्म होंगे जे दोस्वं हम आप शीबी को पता दे कि भगवान श्रीरी विश्णुजी इंदर्र के राजा है दोस्वं आप शीबी को पता दे कि जिनके वी जुनकाल में इनकी किरपा हो जाए दोस्वेक्ति के जुनकाल में कोई भी शंकर्ष मेशियाएं तो दूर की बात दोस्वेक्ति के जुनकाल में उत्पन हो ही नहीं शक्ति है चाहे उनके जुनकाल में कितने भी शत्रू हो कितने भी द्याति दुश्मन हो अगर इश्वर के शरणों में कोई भी जातक जाता है इश्वर को परशन करता है अच्छे कर्म करता है तो दोस्तों भगवान शरी विसनुजी उन्षविक की राश्वी में कुछ यह सही बड़े चमतकार करते हैं जो कि दोस्तों आप शिविक के जिवनकाल में चमतकार होने हें और दोस्तों बड़े ही किशमत वाले हुआ जो भगवान ने आपके लिए श्वर्ग का दरवाजा खुल दिया है। तीन दिनों का श्मय 62 घंटों का श्मय आपके लिए कोईrir शे कम नहीं रहने वाले है। दोस्तों या श्मय आप श्मय बता दे कि दोस्तों जो भी आपके शमश्याएं तो जाएंगे बहुत उछ़ारी लाब आपको मिलने वाले है और बहुत बड़ी-बड़ी खुशक अबरी इश्मे आपको मिलने वाली है दोस्तों शवी के बारे में हम जानेंगे एक के करके विस्तार शेप शादे कुछ मैत्पुन बातों को भी यश्मे आपको अपने ध्यान में रखना होगा जिया दोस्तों जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आउश्यक है दोस्तों आपने यह बात सुनी होगी कि जहां पर अच्छे लोग होते हैं जो कि दोस्तों आपको हमेशा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं जो कि हमेशा आपको नीचे खेचने के अपरयाश करते हैं तो दोस्तों आपको कैसे इनों लोगों से सावधा नेना है कैसे इनों लोगों से बचना है कौनशे कारे करना है दोसों आज के इस वीडियो में हम आपको हरी के बाद बहुत ही जिस्तार तरिकेशी बताने वाले हैं और कुछ यशे शरल उपाई भी आपको देने वाले हैं जरी में आपको एक पेशा भी नहीं लेगा और दोसों आप शिवी का जीवन बिल्कुल ही बदल जाएगा शबी द्रहते दुश्मनों शी मुक्ति आप शिवी को मिल जाएगा और दोसों हर कारियों में आप शिवल्दाओं को प्राप्त करेंगे बस दोस्वों आपको क्या करना है कि वीडियो को बिल्कुल ये ध्यान से अंत तक दिखना है दोस्वों अगर आप आज की इस वीडियो को अंत तक ध्यान से दिख लेंगे तो दोस्वों आने वाली 22 गंटों का शमे जो हीर्य शे किम्ती शमे है उनमें दोस्तों आपको हीरे शेवी बड़ी लाब मिलने वाली हैं जिनसे दोस्तों आप शेवी का घर और परिवार बिल्कुल ही खुशियों में जुमेगा तो दोस्तों वीडियो को अंते तक देखिएगा उश्ये पहले दोस्तों शरपर्थम जो भी भगवान श्रीरी विश्यों जी आपके उपर हमेशा जुनकाल में किरपा बनाए रखे मतल लक्षमिक अश्रबाद आप शिवी के घर परिवार पर हमेशा पढ़ते रहे तो दोस्तों इस चैनल को आप शब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा तो आई दोस्तों वीडियो की शु शुबी को बहुती बड़ी शबलताएं देने वाली है तो दोस्तों या शिमें आपको कौन-कौन-कौन-शी शबलता मिलेंगी और कौन-कौन-शी बातों का ध्यान रखना होगा दोस्तों शब्शे पहले आप शिवी को बता दे कि इश्युवर की देविशक्तिया आपके शब्शे शाथ रहेगी तो दोस्तों आपको कोई शंकेत मिलेंगे उन शंकेतियों का आपको शमजना होगा जै दोस्तों तो इस वीडियो में हमारे एक पात बिश्युवर के बता दें कि जो भी जात तक इश्राशिक के हैं जो पिछले जयुनकाल से बहुत ज्यादा जो पिछले जियोंकाल में मेहनत की उनका फल नहीं मिला है winter to D dash श्रम एक बिल्कुल ही विप्रित होने वाले है जहां पछले श्रमे मेहनत की बशहारे मेहनत का वी फल नहीं मिल पाया है healing दोस्तों यह वी sexual की देवी शक्ति आपके शाथ है तो दोस्तों आप शिबी का कान काम बिल्कुल ही दिन दूगनी रात शोगनी तरीकेशे बढ़ने वाली है जिस छेतर में आप जाने वाले हैं वहाँ पर आपका मान श्रमार बढ़ने वाले हैं हर एक छितरों में आपको शफलताओं की प्राप्ति होने वाली है कोई शाथ शेतर नहीं होगा जहां पर आप पराजे हो जाएं दोस्तों हर जगों में आपके जित के जंडे गड़ने वाले हैं जैंदोस्तों शाद शाद आप शिबी को बता दें कि श्रमार में आपका मान समान बढ़ने वाले हैं आपके कारी में बड़ी शफलता आप शबी को प्रात हो शक्ती हैं, रुके वे जिनके भी कारे हैं उन शबी का कार्या शमी चलने वाले हैं, माता लक्षमी जी के श्रवाशी आप शबी के जिवन काल में, जो भी शमेशयां चल रही हैं, पेशों को लेकर जो भी शमेशयां हैं, धन से जड़ी शबी परकार की शमचत्या समच्याएं आप शिवी के जीवन से आप विलूपत होने वाली है और दोस्वों धन्शे परिपून आप शिवी का घर और परिवार हो जाएगा दोस्वों आने वाली 72 घंटों का शमे आपके लिए हेरेश कीमती शमे है इसलिए दोस्वों यह शमे इन शमें को जाया मत किजेगा और कुछ बातों को आपको अपने जिवन काल में ध्यान रखना है जैसे कि दोस्वों आपको अपने जिवन काल में कुछ बातों कैदे लखना है शबसे पहला बात यहा है कि दोस्वों आने वाली 72 घंटों के शमे में आप अपने शमे को बिल्कुल ही गल कर दिये दोस्तों इस बात को आपको याद रखना है कि आने वाले 72 घंटों का इश्य में आपके लिए बहुत ही महत्मुश शमय है यह शमय इश्य इश्वर ने आपको बड़े ही मोके दिये हैं तो दोस्तों इश्य मोकी को आपको भूल कर भी नजर अंदाज नहीं करना है औ दोस्तों आपके पीट पीचे चुक हो सकती है और दोस्तों अगर आप शामने रहेंगे हर वातों पर नजर रखेंगे हर कारियों पर ध्यान देंगी तो दोस्तों आपका कार बिलकुल भी अशबल नहीं होगा और जो भी कार अशबल भी होंगे दोस्तों उनमें शबलताओ इंदेते हैं शुमे बहुती बैतरिन है करहों का पूरा पूरा शयोग आप शुबी को मिलेगा और दोस्वेज में आपको क्या करना है कि समय का सही सद्यूपियो करना है जे दोस्तों किसी भी गलत संगत पर यश्मी आपको नहीं लगना है ना है दोस्तों बुरे विचार से आपको किशी के शाथ पेश आना है किशी के पड़ती यश्मी दुश भाव आपको नहीं रखना है जो भी आपके पड़ती दुश भाव रख रहे हैं यश्मे इश्वर्द की देवे शक्ति आपके शाथ रहने वाली है भगवान श्रेडी विश्णू जी का श्रबाद आप शबी के शाथ रहने वाली है मादाल लक्षमी जी की किरपा आप शबी के शाथ रहने वाली है जिनके कारण दोस्तों आप शबी के जिवनकाल में शबी शत्रों का विनाश होगा बश आपको अपनी तरपशे कोई भी गलती नहीं करना है बांकि शम्य आपके लिए आपकी काबलियत का आपकी योगताओं का तारिफ दिलाने में हमेशा आपकी शाथ रहेंगी जिन दोस्तों यशिमे आपको बता दें कि आप जिस भी कारे में अपना हाथ को डालेंगे वह कारे अवशी आप शबी के पक्ष में आएंगे जिहां दोस्तों आप शिबी को बिदा दे कि शंतान से शंबंदित यश्मे आपको जो भी शमश्या है वो शमश्या दूर हुश रखती है शंतान की और शे आपको यश्मे बड़ी खुशकबरी मिल सकती है जो लोग पिछले कई शमश्ये शंतान प्राप्ति के बहुत ही चाह करम होने की शंभौना भी बनेंगी या फिर एक योजना आप बना शकते हैं आने वाले शिबी में आप शिबी को बता दे कि कहीं पर आप लंबे टूर पर भी जा सकते हैं जो कि धार में अस्तल हो शकता है जे दोस्तों इसको ब्रांद आप शिबी को बता दे कि यश्मे आप अपना एक अलगी वर्चर्श बना कर रखेंगे आपका श्रमान आदर एक अलगी लेवल पर होगा आप शुबी को बिदा दें कि यह श्मे आपके जिंदगी का जो भी पिछले श्मे के कारे थे वह श्मे दोस्तों आपको श्वलता नहीं मिली थी लेकिन अब श्मे भी मेशूर करेंगे हलांकि दोस्तों आप शिबी को बिदा दें कि आने वाली 72 घंटों के अंदर आपको कुछ यसे शुब शंकेद भी मिल सकते हैं जो कि इश्वर की देवी शक्तियां आप शिबी के शात रहने वाली है इनी के दोरा यह शुब शंकेद आप शिबी को मिल आजाए। जै दोस्तों द्यान से सुनिएगा अगर दोस्तों आपके घर में होई ऐ चिबकली रात को शोते शिबी में आपको अगर 2022 घंटों के अंदर दिखने वाली है तो दोस्तों द्यान रखियें के मातालक्षमी का शिरबाद आप शिबी को पराप्त होने वाली है मा इस संक्यत को आपको शमझना है और दोस्वों जब भी ये शंक्यत आपको मिलते ही तो शुबा उटकर आपको क्या करना है ना दोलेना और दोस्वों गंगाजल से खुद को शुद कर लेना है और दोस्वों मातालक्षमी की आरती करनी है मातालक्षमी का पूजा पाट करना है और दोस्तों ध्यान रुकियेगा जब भी आप उजा करते हैं वह श्मी मातालक्षमी को एक लाल पुष्व अवशी अर्पित किजेगा इनसे दोस्तों आप शिवी के ये जो शंके थे उनका बहुत ही शुप फल प्रापत होगा इनसे मातालक्षमी का जो आप आदर करें शिवी उनके मल में आपके एक अलग ही शबी बनेगी और मातालक्षमी आपसी बहुत ही ज़त पश्चिन होंगी तो दोस्तों इस उपाई को आपको अपने ध्यान में रखना है इसके उपरांदी दोस्तों आप शुप को बता दें कि आने वाले 72 घंटों का शमी आपके लिए बहुत ही मैत्पू शमी है यसमे आप शुप को बता दें कि आपके घर परवार में धनलाब की शिप रापती होगी यसे दोस्तों घर परिवार में खुशियों की एक अलगी छबी रहेगी खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगा जो लोग नोकरी की तैयारी कर रहे थी यश्मी उनकी नोकरी की परती कोई ऐसा सुप समचार मिलेगा जिनसे घर परिवार में खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगा विद्यार्थियों के लिए शमी बहुत ही महत्पुन है यश्मी गरहों का बहुत ही अच्छा लाव आप शिबी को मिलेगा बश्य आपको अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने के उश्कता है और जो भी आप ध्यान दे रहें यश्मी इनका फल आपको चोगने में मिलने वाले है बस दोस्तों आपको क्या करना है कि अपने शमी को बिल्कुल भी नश्ट नहीं करना है पढ़ाई में एक गर्चित होकर अपने पढ़ाई को करना है आने वाले 24 घंटों का समय आपके लिए बहुती महत्पुश शमी है या समय आप कोई नए एश्य कार करेंगे जिनसे आप शबी का समय आने वाले शमी में सब शिय अलग होगा यानि कि दोस्तों एश्या समय होगा कि लोग कहेंगे इनको वर्दान मिल गया है या समय आप शिवी को मिलेगा कि दोस्तों आने वाले 22 घंटों के अंदर जो गुरू और जो बोधिक इस्तिती होगी आपके लिए बहुती लाबगारी है दोस्तों एश्य गहरों किस्तिती बहुती कम होते ही जब दोस्वे नचतर और रह्षे पक्ष में इसी सुवीयों का निर्मान हो जाना दोस्वेत्टी को हमेशा धनशे मला माल कर देती है जे दोस्वे अश्मे गरों की चाल आप शिभी को बड़ी धनलाप की योग बनाएंगी इसलिए दोस्तों आप शिवी को बता दें कि जब भी आप कारी करते हैं उन्हें में जल्दबाजी मत कीजेगा क्यों दोस्तों शमय के शाद आपको हर कारियों में शुबलताओं की प्राप्ति होगी अगर आप जल्दबाजी में कारी करेंगे तो दोस्तों कोई मामले आपसे छूट सकते हैं जिनसे आपको मुश्किलें भी मिल सकती है इसलिए दोस्तों इस बात का आपको खास ध्यान रखना है इसको परांदा आप शुबी को बता दें कि खुशकबरियों का आपके लिए बहुत याच्वाश्मे है आप शुबी को बता दें कि इसी व्यक्ति के दोवारा आपको बड़ी खुशकबरी मिल सकता है किसी अंजान व्यक्ति के दोवारा आपको बड़ी खुशकबरी मिल सकती है और दोस्तों ये खुशकबरी आपके पक्ष में होगी जिया दोस्तों इश्क उप्रांद आप शिभी को बता दें कि यश में आपको बश इशी बेंजान व्यक्ति के उपर आँख मुंद कर भरुशार नहीं करना है जिया दोस्तों आप बात शुन सकते हैं लेकिन दोस्तों भरुश आपको भूल कर भी नहीं करना है शुन सकते हैं खुद पर आपको विश्वास करना है और खुद के क्रोध पर आपको धोड़ाशा कंट्रूल कर रखना है खुद के बातों पर आपको धोड़ाशा ध्यान देना है अपने लहजे को श्रमाल कर बोलना है नमर वहवार और दयालू श्वभाव की आपको अपने चलरी को यश्म तादपरिया है कि तनाव में होने की कारण व्यक्ति के मुषे कुछ अब सब्द आ चाते हैं लेकिन दोस्तों इनका तादपरिया नहीं कि आप गलत सौभाव के हैं दोस्तों सौभाव आपका उतना यह निज्शल है लेकिन और भश आपको गुशे अपने लोगों के शाद कारबार की शुरुवात कर रहे हैं अपने लोगों के शाद पेशे की लेंदेर कर रहे हैं या फिर मिल जुल कर कोई नए कारे करने की चाहर रख रहे हैं सब सोच रहे हैं तो दोस्तों आपको इन शबी बातों पर ध्यान देना होगा कि अपने लोगों शियर्ष में आपको दूरी बना कर रखनी है जियर्ष में बहुश में ये कारे आपको नुक्षान दिला सकते हैं जे दोस्तों या फिर जो वेक्ति आपको धोका दे रहते मन ही मन यश में आपको जान पाएंगे और दोस्तों आपकी आँखें खुल जाएंगे गरों की जो इस्तिती बन रही है आपके लिए बहुत यह अच्छी है यश में आपको बड़ी खुशकबरी के शाथ सत बहुत श फिर ल्शिफलताओं को लेकर आएगा इसके साथ दोस्तों आप इंटरेटैनमेंट भी कर पाएंगे जैसे की दोस्तों यह चान है आपको ओपर चौनूर्टी मिलेंगी जैसे की दोस्तों लंबी टूर पर आप भी आजा सकते हैं जैろ दोस्तों कमपनी के दHIबार अगर अपने जो मनसिक तनाव है उन श्विए आप मुख्द भी हो पाएंगे इसके उपरांती दोस्तों हम आप श्यूब को विदा दें की जो भी वह यो आवर्ग है वे अपने काम को लेकर बिल्कुली शक्त हो जाएं शम्य आपके लिए बहुत यचा है उन्नती के लिए आपको स शवाव बहुत यचा रहेगा घर परिवार के शयोग से आप सब बहुत यच्छे कारियों में शुबलताओं के उपराप्त कर पाएंगी आप श्यूब को बता दें कि घर का महौल यश्मी बहुत यचा रहने वाले हैं नौक चौक जो भी थी वो यश्मी दूर होने वाली ह लेकिन दोस्तों हम आप शुबल को यह बात बिदा दें कि हर बारे बारने के महाल में थोड़ा इसनलग स्युक होता है और दूसरों हर छोटी बातों को लेकर आपको बिल्कोली चिड़ना नहीं है दोस्तों शवार्व बातों को आपको हल करना है जो लोग प्रेयम श्मन मे पिछले कईश में से थे उन श्यवे के लिए बहुत यच्चा है घर का जो बात है वो दोस्तों आपके पक्ष में होंगी आप फिर कहें तो गरहों की स्तिती के इशाद यश्मी आपके घरवाले आपके बात को मानने वाले हैं बश आपको अपनी बातों को उनके शामने बिल् बेरोजगारों को रोजगार के भी अफशर प्राप्त होने वाले हैं जे दोस्तों इश्मी आपके लिए एक बड़ी खुशकबरी है अगर आपने किशी को पेशा दिया था वह पेशा आपको आपश मिल सकता है प्रोप्टी में आपके लिए अच्छा है दोस्तों जो मकान या फिर नया वहां लेना चाह रहे थे उनके लिए गरों की स्थिती बहुत ही अच्छी है याश्मी आप अपने जो चाहे उनमें कामयाब हो पाएंगे और लाब के अफशर आप शिवी के हाथ में आने वाले हैं बश आपको उन पर कारी करना है जे दोस्तों श्वास क आपको बेफुजल के तनाव लेने शे बचना है बेवज़ा के तनाव अगर आप अपने दिमाग में लेंगे तो दोस्तों ठकान आप शिवी को शकता है इसलिए बेवज़ा के तनाव भूल कर भी ना ले और कुछ गलत कारे आप पिल्कुल ही ना करें जे दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि या कारे आपके लिए गलत है वो शक्यार को मत कीजेगा इसे कारियों में आपको सबसे ज़्यदा तनाव होते हैं तो दोस्तों इन शबी कारियों शे आपको बचना है और शादे शाद दोस्तों आप शिवी को बिदा दें कि इश्वर की देवी शक्त तो दोस्तों उन लोगों की आपको मदद करना है। बहुती शपल होंगे और दोस्वों धनलाब के रास्ते आप शिवी के लिए खुलेंगे और घर प्रवार का मोहल भी अच्छा होगा जो शत्रू आप शिवी को प्रिशान करते हैं उन्शे भी आप शिवी को मुक्ति मिलेंगी तो दोस्वों आपको कौन से उपाय श्मे करना चाहिए दोस्वों सबसे पहले आप शिवी को बता दें कि यह श्मे दनलाब के लिए आपको शपेद कपडे के जंडे को पीपल के वरिक्ष पर लगाना चाहिए जो शमे है जो गरों के स्तिती है जो दुन है इनी के नुशार हमें आपको यह उपाय बता रहे है जो दोस्वों आप शिवी को शपेद कपडे के जंडे को पीपल के वरिक्ष पर लगाना चाहिए जो दोस्वों वयवैशाय में एक आश्मिक दोस्वों वयदान एवंग पतन की शंभावना परबल हो रही है तो यह परियोग आपके लिए बहुत ही लाब दायक है जे दोस्वों आप शिवी को बता दें कि एक हंडिया में शवाकिलो हरी मुंग की दाल दूसरी शवाकिलो डलिया वाला नमक भर दे यह दोनों हंडिया में भर कर कहीं रख दे यह किरिया आपको बश शाम को करना है दोस्वों आपको क्या करना है कि घर में रहना है घर का माहौल सांती बना कर रखना है और घर में जो भी धन की शमश्याएं है जो धन की आवक रुख गई है वे धनकी शमश्याय भी खत्मोंगी धनकी आवग भी बढ़ेंगी और माताल लक्षमी का शिरवाद भी आप शिवी को प्राप्ट होगा इशक ब्रादि दोस्वों आप शिवी को एक और महत्पुन भाई कौन स्वी करने चाहिए दोस्वों आप शिवी को बिदा दें कि कभी कबार आप शिवी के पती पत्नी के बीच थोड़ी शी नौक जोंग होते हैं लेकिन दोस्वों इशा नहीं है कि आप लोग बहुत इज़ाद लड़ती ही लेकिन दोस्वों अगर आप छोटी छोटी नौक जोटी नौक जोग को भी दूर करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि आप शुबह की रिष्टे में कभी भी नौक जोग आये ही ना गलत में पेदा ही ना हो तो दोस्वों पतनी को पीली चुड़ियां पहनी चाहिए जी दोस्वों इशे जो आपका रिस्ता है वो मदूर होगा और दोस्वों खाश कराने वाली 72 गंटों का शिमी आपके लिए इतना खाश है कि दोस्वों जो चीज आप चाहते हैं वह चीज आपके लिए शबल हो जाएगा तो दोस्वों 72 गंटों के इंदर आप कहीं शे पीली चुड़ियों को बैस्ता करके पहनिएगा जी दोस्वों इशको प्रांत आप शबी को बदा दे कि जो भी घर के कारोबारी व्यक्ती है उन शबी को बदा दे कि जब भी आप काम पर जाते हैं जो भी कपड़े पहनते हैं वे कपड़े गंदे नहीं होना चाहिए शाप जूते चपल और कपड़े आपको पहनना चाहिए और शही तरीके से इन सभी को अपने घर में रखना चाहिए दोस्थों यश्य अगर आप करेंगे तो आपको कारीयों में शिफलताओं की प्राप्ती होगी उड़ जो गरहों की इस्तती में चोटे जोटे इसी व्यक्त परस्तियां पैदा होती है दोसों उन्से मुक्ती मिलेंगी और आपकी कारशत्म नाकारत्म और उर्जा खथ्म होंगी कि दोसों यश्वर की दिविशत्य आपके शाथ है तो दोसों आपको अच्छे कर्म करना है ये दोस्वों अपने मन को अपने शुभाब को हमेशा शकारतमक रखना है इश्वर के परती आपको सबसे जदा प्रेम रखना है शबी लोगों की शायता करना है जो भी लोग आपके अनादर करते हैं दोस्वों उनको आपको चोट नहीं पहुँचाना है दोस्तों बस आपको यह शमझना है कि इश्वर के आगे हम क्या है जब इश्वर इनको दंड देगा तो ये कहीं का नहीं रहेगा ये दोस्तों बस आपको अपने कारे को करना है और दोस्तों आप देख पाएंगे कि इश्वर की जो प्रशनता है विदोसों आपसे सबसे ज़्यदा बढ़ेगी इश्वर आपसे सबसे ज़्यदा प्रशन होंगे इश्वर शमझेंगे कि आपने अपने जनकाल के शारी कारें को उन्हीं के उपर छोब दिये हैं जो भी कारे हैं जो भी शत्रू आपको प्रिशान करते हैं आपने उन्ही को अपना गुरु माना है और दोसु इश्वर आपको प्रिशान हर प्रिशाने शुदू रखेंगे जिया 200 क्या करना है अगला जो उपाय है और दोसु यह है कि किशी भी लड़की को किशी भी इस्तरी को आफिर किसी भी नारी को आपको अप्शब्द नहीं ब लक्ष्मी आपश्वी के जुवनकाल में प्रेशनने हैं, और दोस्वं यश्मी उनका शंकेत भी आपश्वी को प्राप्त होंगी, तो दोस्वं यश्मी में आपको किशी भी इस्तरी को अपमान नहीं करना है, ना है उनके शाथ कोई गलित भहवार करना है, दोस्वं की देवी माता लक्षमी आप शिभी शे सबसे ज़्यादा प्रेशन होंगी और दोसों आपके जुनकाल में जो भी धन्स जुड़ी शमयश्याय है वे शबी शमाप्त कर देंगी बस दोसों आपको इन बातों का खास दौर पर ध्यान रखना है तब दोसों आपको अपने जु शारी उपाई करना है दोसों आपको हर रोज इउपाई भूल कर भी नहीं करना है जी दोसों यश्मी आपको शत्रू बहुत यदा प्रिशान करते हैं शत्रू आपको हमेशा कारियों में लुक्षान पहुचाना चाहता है या फिर बहुत शारी कारे हैं जिनमें वह आपके पीछे लगे हैं तो दोसों यश्मी आपको बश अपने शत्रू से पीछा चुडाने के लिए एक महत्पुर मंत्र का उपाय करना है जी आदोसों आप शुपी को बता दें कि जो भी आपका मन है जो भी आप चाहते हैं कि शत्रू के पास साथ हो जाए दोसों बश वही होगा बश आप इसे आप ध्यान से दिखिएगा कि आपको एक निम्बू को लेकर उश का चार टुकडे कर लें और दोसों आप शुपी को बता दें कि चार लोंग भी लें और दोसों इन्हें गाड़ दें तो दोसों एश्यमययस में आपको यह उपाई को बिल्कुल ही करना है जिया दोसों आपको एक निम्बू को लेकर उश पर चार लोंग गाड़ दें तथा इस मंत्र का जाप करें जिये दोसों यह मंत्र है ओश्री हनुमते नमह इश्य मंद्र का जाप आपको केश बार करना है शाथे इसे ले जाकर आपको अपने काम के जगव पर रख देना है जहां पर आपको बधाया आती है जहां पर आपको शत्रू परिशान करता है दोस्वों इसे जगहों पर राग देना है और दोस्वों इसे आपके जो भी शत्रू है जो आपको प्रेशान करना चाहते हैं वे खुद ही प्रेशान होंगे और आपको प्रेशान वे कभी नहीं कर पाएंगे हर्मान जी की शक्ति आप शिबी की श्रात रहेंगी माबलिहrånमाजी आपशीबी को रक्षा करेंगी बश आपको इस बात का ध्यान रखना है तो दोस्तों आनेवाले तीन दुरॉपकाश में आपके लिए हीरे चेव्य किम्ती शमय है और वह शमय आपको दिखेंगे भी और उनमें आपको लाबगी प्राप्ती भी होंगे जे दोस्व बच आपको इन बातों के अधने लखना है जो हमने आपको बताए है तो दोस्वों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तो दोस्वों आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा प्रशन आया है दोस्वों वीडियो को लाइक शेर करना बिल्कुल ना भूलें और दोस्वों वीडियो को लाइक करके चैनल को शaimerLY ही सब्सक्राइब करेजएगा धन्यवाद आप शिवी का दिन शुब हो मंगल मै हो